Hello everyone, welcome to my channel Udaan sapno ki। आज हम करेंगे क्लास नाइन्थ की मैथ्स की वर्कशीट, वर्कशीट नंबर 83, जो कि आपकी डेट 8 ऑफ Feb की है। चैप्टर 13 चल रहा है आपका, surface area and volume revision, worksheet number 46। चलिए क्वेश्चन फर्स्ट देखते हैं। Find the surface area of a sphere of radius 5.6 centimetre. तो इसमें तो बेटा आपको कुछ नहीं करना है, आर आपको दे रखा है, बहुत ही ईजी है। आप यहाँ पे फोर पाई आर स्क्वायर का फॉर्मूला लगा देंगे, आर की वैल्यू पुट कर देंगे तो आंसर आपका आ जाएगा 394.24 सेंटीमीटर स्क्वायर। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, find the total surface area of a hemisphere and a solid hemisphere for each of the following radius 10। ठीक है, तो ये तो आपका हो, हो गया नॉर्मल हेमिस्फेयर, ये आपका सॉलिड है। तो देखिए इस हेमिस्फेयर का अगर हम निकालते हैं तो टू पाई आर स्क्वायर का आप फॉर्मूला पुट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 628। ये सॉलिड में देखिए ये ऊपर से क्या हो गया, एक सर्कल और ऐड हो गया, यानी कि पाई आर स्क्वायर। तो two pi r square plus r pi r square, तो ये कितना हो जाएगा आपका formula three pi r square. यहाँ वैल्यू पुट कर देंगे तो आपका आंसर आएगा 942, तो आपका आंसर आएगा सिक्स ए, ए आपका आंसर ठीक होगा। चलिए सेकेंड थर्ड देखते हैं। The surface area of a hemisphere दिया हुआ है, फाइंड इट्स डायमीटर। तो हम पहले आर निकाल लेते हैं तो डायमीटर भी निकल जाएगा। सरफेस एरिया क्या होता है आपका फोर पाई आर स्क्वायर. यहाँ से जब आप सॉल्व करेंगे तो आर की वैल्यू जो है आपकी फोर आर की वैल्यू आएगी, फोर आर स्क्वायर की वैल्यू आएगी, जो हम डी के इक्वल ले लेंगे, यानी कि टू आर, देखिए four pi, four pi r square, इसको हम इक्वल रखेंगे 5544। यहाँ से जब आप वैल्यू पुट करेंगे तो आपका यहाँ से डी का आंसर आ जाएगा 126। ठीक है, तो ये यहाँ पे आप जब आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, आपका आंसर आएगा 42। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, assuming the earth to be sphere of radius, radius दे रखा है आपको, आर दे रखा है, how many square of kilometre if is the area of the land if 3/4 of earth surface is covered by water. तो 3/4 देखिए पानी पे है, वाटर पे है, ठीक है, तो 1/4 आपका बच गया लैंड पे, और आर हमें दिया हुआ है। तो चलिए इसका आंसर हम देखते हैं, फर्स्ट सेकेंड और फोर्थ तक के आंसर हम देख लेते हैं। ये देखिए फर्स्ट का answer four pi r square से जब आप वैल्यू पुट करेंगे तो आपका आंसर ये आ जाएगा। सेकंड क्वेश्चन देखिए, total sphere total surface area आपका, जब आप यहाँ पे 10 है बेटा, टेन इंटू टेन टेन और ये हंड्रेड डेसिमल हटा के 100 लगेगा, कट जाएगा, 628 आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ से फिर थ्री पाई आर स्क्वायर हो गया, ये 942 सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया। थर्ड क्वेश्चन में देखिए फोर पाई आर स्क्वायर था, ये हमने वैल्यू पुट की, पाई को हम इधर लेकर आ गए, यहाँ से हमारा आ गया two fifty two into seven. Four r square को मैं क्या लिख सकती हूँ, टू आर का होल स्क्वायर लिख सकती हूँ, तो two fifty two into seven हो गया। ये हमारा टू आर, डी हमारा क्या होता है, टू आर ही तो होता है, तो हम ये डी लिख सकते हैं, डी का स्क्वायर ये आ गया। मैंने इसके फैक्टर किए, जब मैं इसके फैक्टर करूँगी 252 के तो मेरे पास ये आएगा फैक्टर।
अब डी स्क्वायर हमें डी निकालना है तो अंडर रूट होगा इधर। यहाँ देखिए टू को पेयर एक बार बाहर ले लेंगे, सेवन का एक बार बाहर ले लेंगे और नाइन थ्री का होता है बेटा, यहाँ थ्री लिख लेना प्लीज़, ये मैंने गलत लिख दिया। और ये जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका फोर्टी टू आंसर करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए फोर्थ देखिए, फोर्थ में आर आपको बता रखा है, रेडियस आपको बता रखा है, एरिया ऑफ लैंड हमें नहीं पता, area covered by water three by fourth into surface of earth और covered by land one by four, three by four और वन बाई फोर ही तो बचा सरफेस ऑफ अर्थ, क्योंकि ये three by four one by four जोड़ के वन हो जाएगा। अब एरिया ऑफ देखिए एरिया सरफेस ऑफ अर्थ क्या होगा, एरिया ऑफ स्फेयर, स्फेयर ये जल्दी जल्दी में मैंने स्फेयर की स्पेलिंग भी गलत लिखी, प्लीज़ इसे सही कर लीजिएगा, is equal to one upon four into four pi r square, ये कट गया पाई आर स्क्वायर हो गया। यहाँ से पाई की वैल्यू रखेंगे आर स्क्वायर, क्योंकि हमारा स्मॉल आर कैपिटल आर के बराबर है, तो यहाँ से जब आप वैल्यू पुट करेंगे आर की तो ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है आपका, the diameter of a moon is approximately one fourth of the diameter of the earth, find ratio of their surface area. ठीक है, तो हमें क्या दिया हुआ है हम पहले यहाँ लिख लेते हैं। हमें डायमीटर बोल रखा है कि जो डायमीटर ऑफ अर्थ है उसका वन बाय फोर्थ है, तो डायमीटर यानी कि टू आर होता है ये हमारा, और ये भी हमारा टू आर हो गया, ई ले लेते हैं फोर्थ, टू से टू कैंसिल, आर एम यानी कि मून का रेडियस अर्थ ये वन बाय फोर्थ हो गया। अब सरफेस एरिया क्या होता है भाई मून का, फोर पाई आर एम ले लेते हैं और अर्थ का फोर पाई आर ई ले लेते हैं स्क्वायर, तो फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो गया। यहाँ पे जो आपका आर एम है, आर एम के जगह हम आर ई बाई फोर रख सकते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा आर ई बाई फोर का स्क्वायर और नीचे हो जाएगा आर ई का स्क्वायर। ठीक है, जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये आएगा आर स्क्वायर अपॉन में सिक्सटीन आर ई स्क्वायर, ये कट जाएगा तो वन बाई सिक्सटीन, तो आपका आंसर आ जाएगा one is to sixteen ratio. Six देखिए, सिक्स में क्या बोला गया है, एक right circular cylinder just enclose, ये देखिए एनक्लोज कर रखा है। यहाँ पे देखिए ये इसकी हाइट एच हो जाएगी और ये पूरा क्या हो जाएगा, इसका डायमीटर भी हो जाएगा और ये आपका रेडियस हो गया। तो इसमें अब आपको क्या करना है, सबसे पहले सरफेस एरिया ऑफ ए स्फीयर, तो सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर आपका क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. ठीक है, स्फीयर की रेडियस हमने कैपिटल आर लिया। Curve surface area of cylinder, तो कर्व सरफेस एरिया होता है टू पाई आर एच, लेकिन जो एच है वो हमारे किसके इक्वल हो जाएगा, एच हमारा हो जाएगा टू आर के इक्वल, स्फीयर के टू आर के इक्वल। ठीक है, तो ये एच की जगह हम टू आर रखेंगे, जब आप टू आर रखेंगे तो four pi r square answer हो जाएगा। थर्ड है आपका ratio of area obtain first और सेकंड, तो फर्स्ट में आपका एरिया निकला था four pi r square, second में भी फोर पाई आर स्क्वायर, तो रेशियो आपका आएगा वन इज टू वन। चलिए सेवन्थ क्वेश्चन देखते हैं। A sphere of a cylinder and a cone are of the same radius and same height, R और एच आपके सेम है, find ratio of their curve surface area. तो भाई तो बहुत ईजी है, ये मान लीजिए हमारा स्फीयर हो गया सेवेंथ का, और ये आपका सिलेंडर हो गया, ये आपका कोन हो गया, तीनों की रेडियस आर है, इसमें हाइट होती है आपकी एच एच हो गई। कर्व सरफेस एरिया इसका क्या होता है फोर पाई आर स्क्वायर, ये होता है आपका टू पाई आर एच, और ये होता है आपका पाई आर एल। तो पाई आर और इसकी वैल्यू आपकी हो जाएगी H square plus R square. देखिए पाई से यहाँ सब कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर जाएगा फोर आर और यहाँ पर टू आर एच, और ये आर से आर कैंसिल, यहाँ भी जब आप सॉल्व करेंगे तो ये आपका आंसर आएगा four R ratio two H ratio R square plus H square, ये आपका आंसर हो जाएगा। एट्थ क्वेश्चन देखते हैं। Show that the surface area of a sphere is the same as that of lateral surface area of a right circular cylinder that just enclose the sphere. तो देखिए एट्थ क्वेश्चन में आपको क्या करना है, ये बिल्कुल ऐसे ही है एट्थ क्वेश्चन में भी। तो ये आपका स्फीयर हो गया, ये आपका सिलेंडर हो गया, ये भी आर है, ये भी आर है, क्योंकि इसकी रेडियस भी इसकी रेडियस हो जाएगी और एच आपका क्या हो जाएगा टू आर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरह। तो लेटरल सरफेस एरिया ये आपका हो गया फोर पाई आर स्क्वायर, ये हो गया टू पाई आर एच, ठीक है, टू पाई आर और एच आपका किसके बराबर है, टू आर के बराबर है, तो ये आपका क्या हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर. तो ये भी आपका फोर पाई आर स्क्वायर हो गया, फोर पाई आर स्क्वायर, और यहाँ भी आपका क्या हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर, तो ये पूरा इक्वल हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ तक हम आंसर देख लेते हैं। ये देखिए आपका फिफ्थ जो क्वेश्चन था ये मैंने यहाँ सॉल्व किया हुआ है। R E is R M is equal to R E upon में four, surface area of moon is equal to four pi R M S का square, surface area of earth is equal to four pi R E का स्क्वायर, दोनों का रेशियो निकालेंगे, कैंसिल आउट करेंगे तो आपका आंसर आएगा वन बाई सिक्सटीन, यानी कि one is to sixteen ratio is your answer. Six question देखिए, सरफेस एरिया देखिए यहाँ पे ये फोर पाई आर स्क्वायर हो गया, कर्व सरफेस एरिया हो गया आपका four pi R square, ratio आपका हो गया one is to one. Seventh question देखिए, स्फेयर सिलेंडर कोन तीनों दे रखे थे, तो ये आपका आंसर यहाँ से आ जाएगा, ये तो मैंने बताया हुआ अच्छे से। एट्थ क्वेश्चन में देखिए बेटा यहाँ टू फोर पाई आर, ये फोर पाई आर स्क्वायर है, ठीक है, तो ये आपका इक्वल आ जाएगा, ठीक है। नाइन्थ क्वेश्चन देख लेते हैं आप, ninth tenth eleventh. Ninth question देखिए, the diameter of a sphere is decreased by twenty five percent, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट डिक्रीज हो रहा है, by what percent will it curve surface area decrease. तो चलिए इसका भी आंसर कर लेते हैं। चलिए पहले मैं टेन क्वेश्चन आपको यहीं से समझा देती हूँ। The internal and external diameter of a hollow hemisphere vessel, तो ये हम आर ले लेते हैं, ठीक है, ये आर वन ले लेते हैं, ये आर टू ले लेते हैं। इसके बाद क्या है, द कॉस्ट ऑफ पेंटिंग निकालना है, find the total cost of paint. अब देखिए बेटा ये वेसल है, इसका जो सरफेस एरिया होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, बाहर वाले का टू पाई आर वन का स्क्वायर प्लस अंदर वाला टू पाई आर टू का स्क्वायर, और ये, ये वाला एरिया, तो ये क्या है आपका, इसको माइनस कर देंगे पाई R one pi R two का स्क्वायर माइनस पाई आर वन का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे हम वैल्यू सारी पुट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, और जो भी पैसे आएंगे उसको पाँच जो भी आंसर आएगा उसको पाँच पैसे से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका कॉस्ट आ जाएगा। इलेवन क्वेश्चन देखिए, ए वुडन टॉय है, ठीक है, cone surmounted by on a hemisphere, ये देखिए कोन हेमिस्फीयर पे है। The diameter of the base of the cone sixteen diameter दिया हुआ है, एच भी दिया हुआ है। फाइंड द कॉस्ट, कॉस्ट निकालनी है तो ये भी बहुत ईजी है। यहाँ से हम कर्व सरफेस एरिया निकाल लेंगे, तो कर्व सरफेस एरिया क्या होगा आपका, ये हो जाएगा कर्व सरफेस एरिया टॉय का क्या हो जाएगा, pi R L plus two pi R square. यहाँ से जब आप वैल्यू पुट कर देंगे तो आपका आंसर आएगा eight two eight point nine six. अब भाई हमें कॉस्ट भी दी हुई है सेवन, तो सेवन के हिसाब से, या अभी देखिए सेंटीमीटर में सब कुछ ये पर, लेकिन हंड्रेड है तो ये हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे और एट टू एट से मल्टीप्लाई कर देंगे। चलिए आंसर देख लेते हैं हम। देखिए बेटा नाइन्थ जो है आपका क्वेश्चन डी टू आपका ये है, डी वन का सेवेंटी फाइव परसेंट है, सॉल्व करेंगे three D one by four आ जाएगा। Area four pi R one, A one हमने ले लिया और ए टू हमारा क्या है four pi R two, R two की जगह हम क्या रख सकते हैं D upon D two upon two, और ये है आपका जब आप सॉल्व करेंगे डी टू की वैल्यू आपकी क्या है यहाँ से three D one upon four, यहाँ से जब आप सॉल्व करेंगे नाइन पाई डी वन का होल स्क्वायर अपॉन सिक्सटीन आएगा। ये डी वन हमारा फोर पाई आर वन का स्क्वायर है, तो हम डी वन की जगह हम क्या लिख सकते हैं, पाई आर वन का होल स्क्वायर हम लिख सकते हैं, ठीक है। अब कितना डिक्रीज हुआ है वो देख लेते हैं, A one minus A two करेंगे, माइनस करेंगे तो आपका आएगा सेवन पाई आर वन का स्क्वायर अपॉन में फोर। परसेंटेज में निकालना, परसेंटेज में निकालने के लिए A one minus A two upon में ए वन इंटू हंड्रेड करते हैं। यहाँ से जब आप सॉल्व करेंगे तो forty three point seven five percent आपका आंसर आएगा। टेंथ में देखिए डी वन और डी टू हमें दे रखा था, यहाँ से हम आर वन आर टू निकाल देंगे, सरफेस एरिया निकल जाएगा, ये मैंने अभी आपको बताया। तो यहाँ से बस आपको वैल्यू पुट करनी है, आर आपको पता है, यहाँ से जब आप वैल्यू पुट करेंगे तो आपका आंसर ये आएगा। आपको लेकिन कॉस्ट भी निकालनी है, तो आपको कॉस्ट निकालने के लिए क्या करना होगा, ये देखिए पाँच पैस पाँच अपॉन में हंड्रेड करना होगा, ये दिया हुआ है, इसको जब आप मल्टीप्लाई करेंगे ninety six point two eight approx ninety six rupees आपका आंसर आ जाएगा। इलेवेंथ में देखिए बेटा ये टॉय है जो स्फेयर के ऊपर है, कोन की शेप में है, डायमीटर आपको दे रखा है, ये जो डायमीटर होगा वही आपका हेमिस्फीयर का डायमीटर होगा। आर आपको एट दिया है, एच आपको सिक्सटीन दिया है। यहाँ से पहले हम एल निकाल लेंगे, ये तो आपको आता ही है ना। फिर curve surface area of toy क्या हो जाएगा, pi R L plus two pi R square. यहाँ से जब आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर ये आएगा। अब कॉस्ट पूछी है तो सेवन अपॉन में हंड्रेड, यहाँ से जब आप सॉल्व यहाँ से सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा अप्रोक्स फिफ्टी एट, ठीक है। तो यहाँ आपका वर्कशीट कंप्लीट होती है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आई हो। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you.